तो दोस्तों RTE एडमिशन सेशन 2024-25 का आ गया है लॉटरी का रिजल्ट। जी हां, आइए आपको बताता हूं कि आप अपने बालक बालिका का लॉटरी का रिजल्ट कैसे देख सकते हैं, उसका प्राथमिकता क्रमांक कैसे देख सकते हैं और लॉटरी का रिजल्ट आने के बाद आगे की क्या प्रोसेस है, ए से लेके जेड तक पूरी जानकारी आपको बताने वाला हूं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI। तो दोस्तों RTE एडमिशन सेशन 2024-25 के लिए और अभिभावक के लिए यहां पे ये दूसरी स्टेप है। पहली स्टेप हो गई फॉर्म भरने की, दूसरी स्टेप हो गई यहां पे लॉटरी निकलने की और तीसरी स्टेप हो गई यहां पे है अपने स्कूल में रिपोर्टिंग करने की। तो सबसे पहले लॉटरी का रिजल्ट कैसे देखते हैं वो आपको बताता हूं और इसके लिए सीधा मैं आपको अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और आपको यहां पे बताना चाहूंगा। देखिए प्रोसेस तो मैं कंप्यूटर पे आपको बता रहा हूं, ये काम आप अपने मोबाइल में भी कर सकते हैं, वो आरटी वाली एप्लीकेशन है उसकी मदद से कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट अपने मोबाइल के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लो और जो आगे मैं प्रोसेस बता रहा हूं ना उनको आप फॉलो कर लो, आप अपना लॉटरी का रिजल्ट है वो आसानी से देख सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्राइवेट स्कूल का जो पोर्टल है, जिसे हम पीएसपी पोर्टल या आरटी पोर्टल के नाम से जानते हैं, इस पर आपको आना है, जिसका यूआरएल या लिंक है rajpsp.nic। जब आप इस पोर्टल के होम पेज पे आओगे तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। थोड़ा सा आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे एक लिंक आपको दिखाई देगा, अभ्यर्थी प्राथमिकता क्रम। आपको इसी लिंक या ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस तरह से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे स्टूडेंट की डिटेल आपको डालना है। इसके अलावा देखिए होम पेज पर एक और ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, केंद्रीकृत लॉटरी परिणाम विद्यालयवार। इसका मतलब यह है कि यदि आप स्कूल वाइज लॉटरी का रिजल्ट देखना चाहते हो तो इस लिंक की मदद से आप देख सकते हो। इसके अलावा जस्ट इसी के नीचे एक और लिंक आपको देखने को मिल रहा है, छात्र ऑनलाइन आवेदन। इसकी मदद से भी आप यहाँ पे रिजल्ट देख सकते हो। हालांकि ऊपर वाले ये दो लिंक हैं, इनका संयुक्त रूप नीचे वाला लिंक है। मैं इसको एक नई टैब में ओपन करके आपको दिखा देता हूं। देखिए आपने जिस समय आरटी का फॉर्म भरा था तो इसी लिंक या इसी पेज के माध्यम से भरा था और यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में आपको दोनों ही ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक और खास जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए अगर आप लॉटरी का रिजल्ट नहीं देख पा रहे हो किसी कारणवश, लिंक ओपन नहीं हो पा रहा है, साइट पे आप नहीं पहुंच पा रहे हैं, आपके सामने कोई समस्या आ रही है, तो इसका एक अल्टरनेट तरीका आपको बता देता हूं। इसके लिए आपको हमारी साइट पे विजिट करना। हमारी साइट का नाम है RAJ GURU JI dot com. क्योंकि आपकी सुविधा के लिए हमने हमारी साइट के ऊपर इसका डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड करवा दिया। जब आप हमारी साइट के होम पेज पे आओगे, मेनू बार में स्कूल कॉलेज का मेनू मिलेगा, प्राइवेट स्कूल का मेनू मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस तरह से एक नया पेज ओपन हो जाएगा और इस पेज के अंदर प्राइवेट स्कूल से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट हैं, डॉक्यूमेंट है, आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। इस पेज के सबसे लास्ट में आपको आना है और सबसे लास्ट में यहाँ पे RTE Admission 2024-25 के सभी इंपॉर्टेंट लिंक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। हमें तो यहाँ पे लॉटरी का रिजल्ट देखना है, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाता है आरटीई अभ्यर्थी प्राथमिकता क्रम 2024-25। जैसे इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए सेम वही पेज है वो ओपन हो जाता है, आप यहाँ पे वो देख सकते हो। अगर डायरेक्ट आप यहाँ पे नहीं आते हो, कोई दूसरी टेब ओपन होती है, तो आपको यहाँ पे देखिए अभ्यर्थी प्राथमिकता क्रम वाली टेब है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको आवेदन क्रमांक या फॉर्म नंबर स्टूडेंट के आपको डालने हैं, जो आपने आरटी का फॉर्म भरा था वो फॉर्म नंबर आपको डालने हैं। इसके बाद नीचे ये जो कैप्चा दी गई है इस बॉक्स में आपको यहाँ पे डाल देना। तो चलिए मैंने कैप्चा भी डाल दी। इसके बाद परिणाम देखे वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे स्टूडेंट का नाम आपको है वो दिखाई देगा। इसके बाद थोड़ा सा और नीचे आना है और यहाँ पे देखिए स्कूल का नाम आपको दिखाई देगा और जस्ट इसी के आगे कॉलम आपको देखने को मिलेगा प्राथमिकता क्रमांक, और यहाँ पे आपको प्राथमिकता क्रमांक है वो देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे बताना चाहूंगा, देखिए मेरे केस में तो यहाँ पे केवल एक ही स्कूल है वो दिखाई दे रही है। हो सकता है कि आपने आवेदन के समय अधिकतम 5 स्कूलों में आवेदन किया होगा, तो यहाँ पे देखिए उन सभी 5 स्कूलों का नाम आपको दिखाई देगा और प्रत्येक स्कूल के आगे यहाँ पे ये जो प्राथमिकता क्रमांक वाला कॉलम है वहां पे स्टूडेंट का क्रमांक है आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे एक तरीका तो ये है और दूसरा तरीका मैं आपको स्कूल वाइज है वो बता रहा हूं। तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है केंद्रीकृत लॉटरी परिणाम विद्यालयवार, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपका जो भी ब्लॉक है यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा और ये कैप्चा यहाँ पे दी रखी है, ये कैप्चा इस बॉक्स में डाल देना है। तो चलिए मैं जल्दी से कैप्चा डाल देता हूँ। खोजे वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो देखिए इस ब्लॉक की सारी स्कूल आपको यहाँ पे नजर आएगी। अब यहाँ पे आपने या फिर बालक बालिका का जिस स्कूल में आवेदन किया है आरटी का, उस स्कूल के नाम के ऊपर आपको यहाँ पे इस तरह से क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए सभी स्टूडेंट के नाम आपको दिखाई देंगे कि भैया किन किन स्टूडेंट ने इस स्कूल में आरटी के तहत आवेदन किया है। अब यहाँ पे तो देखिए हर एक स्टूडेंट का लॉटरी क्रमांक आपको यहाँ पे नहीं दिखाई देगा। तो इसके लिए क्या करना है, मान लेते हैं कि जैसे आपका बालक बालिका का कोई भी नाम है, उस बालक के नाम के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे और ज्यादा डिटेल आपको देखने को मिलेगी। अब उस बालक या बालिका के द्वारा कितने स्कूलों में आवेदन किया गया है उन सभी स्कूल का नाम इस तरह से दिखाई देगा और प्रत्येक स्कूल के आगे यहाँ पे देखिए लॉटरी क्रमांक या प्राथमिकता क्रमांक आपको देखने को मिलेगा। जैसे इस स्कूल में इस बालक का जो प्राथमिकता क्रमांक है वो 1 है, नीचे वाले में 2 है, उससे नीचे वाले में भी 2 है, फिर यहाँ पे देखिए एक एक आ रखा है। तो कहने का मतलब है आप स्कूल वाइज है सभी स्टूडेंट की लॉटरी का क्रमांक है वो देख सकते हो। जैसे मैं एक बार इसको पीछे लेकर चलता हूं और यहाँ पे इस स्टूडेंट पे क्लिक करते हैं। अब जैसे आपने इस पे क्लिक किया तो इस स्टूडेंट की डिटेल भी आपको पता लग जाएगी। देखिए यहाँ पे देखिए इस स्टूडेंट ने केवल एक ही स्कूल में आवेदन किया है और इसका जो प्राथमिकता क्रमांक है वो 4 आ रहा है इस स्कूल में।
तो देखिए ये दो तरीके हैं, इन दो तरीकों से आप अपना आरटी का रिजल्ट या लॉटरी का रिजल्ट है वो देख सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से तो हम लॉटरी का रिजल्ट है वो देख सकते हैं। चलिए अब लॉटरी के बाद आगे की क्या प्रोसेस है वो आपको बताता हूं। और आगे वाली जो प्रोसेस है ना, इसको बोलते हैं स्टेप नंबर थ्री अभिभावक के लिए। और स्टेप नंबर थ्री के अंदर अभिभावक को अपने बालक बालिका की रिपोर्टिंग है किसी एक स्कूल में करना होता है। रिपोर्टिंग के बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले दो चार खास बातें आपको बता देता हूं। देखिए दोस्तों, शायद आपने यहां पे है आरटी के आवेदन के समय अधिकतम पांच स्कूलों में आवेदन किया होगा। किसी ने एक स्कूल में, किसी ने दो में और किसी ने पांच में आवेदन किया होगा। अब यहां पे अपन पांच का एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि हम मान लेते हैं कि यहां इन पांच स्कूलों में किसी एक स्कूल के अंदर आपके बालक बालिका का लॉटरी क्रमांक या प्राथमिकता क्रमांक का जो सीरियल नंबर है, स्थान है, वो एक आ रहा है, यानी पहले नंबर पे आ रहा है, और किसी स्कूल में पांच नंबर पे आ रहा है, किसी स्कूल में पचास नंबर पे आ रहा है। तो ऐसे में हमें जो रिपोर्टिंग है वो कौन सी स्कूल में करनी चाहिए, तो आपको मैं यहां पे बताना चाहूंगा। देखिए, जिस स्कूल के अंदर प्राथमिकता जो क्रमांक है सबसे कम में आ रहा है उसमें आपको रिपोर्टिंग करनी चाहिए, क्योंकि वहां पे है आपके बच्चे का एडमिशन होने के चांस हैं वो ज्यादा बनते हैं। लेकिन यह भी पक्की गारंटी नहीं है कि यदि मान लेते हैं किसी स्टूडेंट के यहां पे लॉटरी जो क्रमांक है, प्राथमिकता क्रमांक है एक नंबर है, यानी पहले नंबर पे है, उसका नंबर आ गया, तो यह जरूरी नहीं है कि उसका आरटी के तहत एडमिशन ही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यह डिपेंड करता है नॉन आरटी के स्टूडेंट की सीटों के आधार पर। यदि प्राइवेट स्कूल के द्वारा पीएसपी जो पोर्टल है प्राइवेट स्कूल का, यदि वहां पे है नॉन आरटी वाले स्टूडेंट की एक भी डेटा एंट्री नहीं करता है, एक भी एडमिशन नहीं करता है, तो भैया आपके वहां पे नंबर कैसे आएगा? क्योंकि यहां पे आरटी वालों का जो एडमिशन होता है वो नॉन आरटी के आधार पर होता है, तो ये कोई गारंटी नहीं होती है। और ये जो एडमिशन की प्रोसेस चलेगी ना वो इकतीस अगस्त तक है वो चलेगी। इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे स्कूल वाले हैं नए एडमिशन की डेटा एंट्री पोर्टल पे करते रहेंगे, वैसे वैसे भी है यहां पे आरटी वाले स्टूडेंट का एडमिशन ऑटोमेटिक होता रहेगा प्राथमिकता क्रमांक के अनुसार। ऐसा नहीं कि कोई स्कूल वाला अपनी मर्जी से एडमिशन कर देगा। यानी मान लेते हैं कि किसी स्टूडेंट का लॉटरी क्रमांक 50 का है, अगर स्कूल वाला चाहता है कि मैं 50 वाले का सबसे पहले एडमिशन कर दूं, तो यह कतई नहीं होने वाला है, क्योंकि इसके लिए स्कूल के पास कोई भी अथॉरिटी नहीं, स्कूल कुछ भी नहीं कर सकता है। स्कूल केवल डेटा देख सकता है, कितने आवेदन आए हैं, कौन से स्टूडेंट की लॉटरी क्रमांक कितना, वगैरह वगैरह, बस यही देख सकते हैं। एडमिशन होना पोर्टल के हाथ में है, क्योंकि वो भी काम ऑटोमेटिक होगा जिस प्रकार से लॉटरी निकली है। और भैया लॉटरी का तो अजब फंडा मुझे देखने को मिल रहा है। अरे भैया जिस स्कूल के अंदर अभी तक नॉन आरटी के स्टूडेंट के एडमिशन नहीं हुए, अपन या डबल पी थ्री को ले लेते हैं, फर्स्ट क्लास को ले लेते हैं, जो पहली एंट्री क्लास है उसको ले लेते हैं।
कि नॉन आरटी के स्टूडेंट नहीं, और फिर भी पोर्टल में लॉटरी के अंदर वो लॉटरी क्रमांक दिखा रहा है, किसी का एक नंबर दिखा रहा है, किसी का पांच नंबर दस नंबर दिखा रहा है। मुझे ये समझ में नहीं आया कि भैया उसने ये प्राथमिकता क्रमांक कहां से काउंट करके लेके आ गया। अब उन्होंने लॉटरी निकाली तो ऑटोमेटिक ये मामला हुआ। अगर ये बात आपको समझ में आ रही है तो कमेंट करके है मुझे बता दीजिएगा। आशा रखता हूं ये बात आप जरूर समझ गए। चलिए अब आगे की प्रोसेस आपको बताता हूं। दोस्तों यहां पे देखिए, आपने जिन पांच स्कूलों में आवेदन किया था उनमें से किसी एक स्कूल में है आपको ऑनलाइन रिपोर्टिंग करना पड़ेगा। ऑनलाइन जिस प्रकार से फॉर्म भरा था ना, फॉर्म की देखिए कई स्टेप थी और अंतिम जो स्टेप थी आवेदन के समय यहाँ पे फॉर्म प्योर लॉक वाली थी। इसके बाद रिपोर्टिंग वाला है और जो ऑप्शन है वो अब एक्टिव हो जाएगा तेरह मई के बाद, ठीक है ना। तो यहां पे एक्टिव होने के बाद किसी एक स्कूल में आपको रिपोर्टिंग करना, मर्जी आपकी है। कुछ साथियों का यह सवाल था कि हमने पांच स्कूल में आवेदन किया था, हम चाहते हैं कि पांच वाली स्कूल एक नंबर पे आ जाए। बिल्कुल उसकी जो प्रायोरिटी है वो भी आप चेंज कर सकते हैं, ऊपर नीचे सीरियल के हिसाब से आप है वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत यहां पे वो नहीं आने वाली है। लेकिन एक स्कूल में आपको रिपोर्टिंग करना पड़ेगा और एडमिशन भी है उसी में होगा। एक बार जिस स्कूल में आप रिपोर्टिंग कर दोगे उसके बाद आप दूसरी स्कूल में रिपोर्टिंग नहीं कर पाओगे, इस बात को भी आपको खास तौर पर ध्यान रखना है। रिपोर्टिंग करने की लास्ट डेट है बीस मई। अब यहां डेट नहीं बढ़ेगी, यह भी ध्यान रखना। और इसके बाद यहां पे देखिएगा कई ऐसे हमारे अभिभावक साथी हो सकते हैं जो ये टाइम फ्रेम निकाल देते हैं, यानी बीस मई निकल गई, उसके बाद क्या होगा भैया, उसके बाद नहीं, बीस तारीख को यहां पे देखिए क्या करेगा पोर्टल, रात को कर देगा ऑटोमेटिक। जब आप सोओगे ना, गहरी नींद में होगे तो ऑटोमेटिक कर देगा। जिस भी अभिभावक ने अपने बालक बालिका के किसी एक भी स्कूल के अंदर रिपोर्टिंग नहीं की है तो पोर्टल ऑटोमेटिक किसी एक में कर देगा, अपनी मर्जी से करेगा। वो एक नंबर वाले में भी कर सकता है, वो चार नंबर वाले में भी कर सकता है, वो दो नंबर वाले में भी कर सकता है। तो इसलिए मैं कहूंगा कि आपकी चॉइस के अनुसार आपको यहां पे रिपोर्टिंग करनी चाहिए। रिपोर्टिंग करने के बाद यहां पे आपके सारे ही जो दस्तावेज हैं, जो आपने आवेदन फॉर्म भरे हैं, वो स्कूल की आईडी पे है वो दिखने लग जाएगा किसी एक स्कूल पे जिस स्कूल में आपने रिपोर्टिंग की है। बस इसके बाद स्कूल के द्वारा दस्तावेज का वेरिफिकेशन किया जाएगा और वेरिफिकेशन के दौरान यदि कोई गलती नजर आती है तो यहां पे ऑब्जेक्शन लगा दिया जाएगा। हालांकि वो कैंसिल नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते, रिजेक्ट नहीं कर सकते, ऑब्जेक्शन लगाएंगे। ऑब्जेक्शन का पता आपको एसएमएस के द्वारा पता चलेगा। अगर फिर भी नहीं पता चलता तो स्टेटस देख लीजिएगा अपने स्टूडेंट की आईडी से बार बार लॉगिन करके है कि स्कूल वालों ने क्या ऑब्जेक्शन लगाया। ऑब्जेक्शन क्लियर करने के बाद, दस्तावेज री अपलोड करने के बाद फिर से आपको है अपना फॉर्म लॉक करना पड़ेगा और लॉक करने के बाद सीबीओ के द्वारा फॉर्म को है वेरीफाई करना पड़ेगा। फिर स्कूल के द्वारा वेरीफाई नहीं करवाना है, अब की बार यहां पे सीबीओ से वेरीफाई करवाना पड़ेगा। आज की वीडियो में बस इतनी ही जानकारी आपको दूंगा। अब जैसे जैसे स्टेप बढ़ती जाएगी हर एक स्टेप के बारे में पूरी जानकारी आपको समय के साथ वो बताता रहूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा यदि आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और इसके अलावा आरटी से रिलेटेड देखिए मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, एक एक घंटे की वीडियो है, तीस तीस मिनट की वीडियो है, उनको देखिएगा, समझिएगा, हर एक डाउट्स आपका क्लियर हो जाएगा। सभी इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।